हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप ऑप्शंस बाइंग को आसान बना सकते हैं, कैसे हम ऑप्शंस बाइंग से आसान तरीके से प्रॉफिट बना सकते हैं। इन सारे कॉन्सेप्ट के ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। बहुत सारे लोग ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं, लेकिन ऑप्शंस ट्रेडिंग से वो लोग प्रॉफिट नहीं बना पाते हैं, स्पेशली ऑप्शंस बाइंग से। तो ऑप्शंस बाइंग में किन किन बातों का ध्यान रखना होता है और कैसे हम आसान तरीके से यहाँ से प्रॉफिट निकाल सकते हैं, चलिए इस कॉन्सेप्ट को हम इस वीडियो में सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका एक्सिस बैंक अक्टूबर फ्यूचर 2022 का 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। तो जब भी आपको INTRADAY ट्रेडिंग करना है तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम देखेंगे कैसे हम INTRADAY ट्रेड करते हुए हम ऑप्शंस बाइंग में आसान तरीके से प्रॉफिट बना सकते हैं। उस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम सीखने जा रहे हैं। तो जब भी आप INTRADAY ट्रेडिंग कर रहे हो, स्पेशली जब हम ऑप्शंस बाइंग करते हैं, तो यहाँ पे हम लोअर टाइम फ्रेम वाला चार्ट इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए यहाँ पे हम 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट यूज किए हैं। आप यहाँ पे जाओ तो 5 मिनट या फिर 15 मिनट, इन दोनों में से जो भी आपको सही लगता है वो टाइम फ्रेम का इस्तेमाल आप यहाँ पे आसानी से कर सकते हैं। तो टाइम फ्रेम के लेके कोई भी डाउट आपके मन में नहीं होना चाहिए, बस यही दो टाइम फ्रेम यूज करना है। अब सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, तो अगर आप ऑप्शंस बाइंग से प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आपको स्टॉक्स में क्या चाहिए होगा, आपको स्टॉक्स में मोमेंटम चाहिए होगा। बिना मोमेंटम वाले स्टॉक्स में आप कितना भी सटीक STRATEGY यूज कर लो, आप प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। तो मोमेंटम वाला स्टॉक्स हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, कैसे हम पता करेंगे कि इस पार्टिकुलर स्टॉक्स में मोमेंटम आएगा या नहीं आएगा, उसके लिए एक सिंपल सा तरीका। उसके लिए सबसे पहले आपको क्या फाइंड करना होगा, आपको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या फिर रेसिस्टेंस लेवल फाइंड करना होगा और वो काफ़ी हद तक आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। और यहाँ पे अगर हम बात कर लें, अगर हम इस पार्टिकुलर स्टॉक्स की बात करें एक्सिस बैंक में, तो यहाँ पे हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करते हैं, सिस्टमेटिक तरीके से हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन जो प्राइस आपका क्लोज हुआ था वो हुआ था आपका 744 के करीब, और इसके ऊपर अगर हम बात करें तो आपका एक 750 का लेवल है जो काफ़ी क्रूशियल लेवल है और ये आपका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है और 750 आपका एक साइकोलॉजिकल लेवल भी बन जाता है। अगर बाई चांस एक्सिस बैंक इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होता हुआ दिखेगा। फिर इसके बाद क्या होगा, फ्रेश बायर्स मार्केट में एंट्री करते हुए दिख जाएंगे और उसके बाद यहाँ से प्राइस में अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलेगा और यहाँ पे इस पार्टिकुलर स्टॉक्स में हमें मोमेंटम के साथ प्राइस आपका ऊपर जाता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से हम मोमेंटम स्टॉक्स फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे डिफिकल्ट काम होता है मोमेंटम स्टॉक्स को फाइंड करना। तो इस तरीके से आप मोमेंटम स्टॉक्स फाइंड कर सकते हैं जब भी कोई सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक हो।
अगर बिना मोमेंटम वाले स्टॉक्स में आप ट्रेड करोगे तो चाहे आप कॉल ऑप्शंस बाय कर लो या पुट ऑप्शंस बाय कर लो, कोई भी ऑप्शंस आप बाइंग करोगे या फिर दोनों एक साथ ही क्यों ना बाय कर लो, आपको अल्टीमेटली नुकसान ही उठाना पड़ेगा। तो ऑप्शंस में प्रॉफिट बनाने के लिए आपको स्टॉक्स में मोमेंटम चाहिए ही चाहिए। तो यहाँ पे हमने मोमेंटम स्टॉक्स को आइडेंटिफाई कर लिया। अब हम सिर्फ इसी के बेसिस पे ट्रेड नहीं करेंगे, हमें ओपन इंटरेस्ट के तरफ से भी कंफर्मेशन चाहिए होगा। तो चलिए यहाँ पे हम ओपन इंटरेस्ट के तरफ से भी कंफर्मेशन लेते हैं। तो इसके लिए हम एक और चार्ट देखना चाहेंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें ओआई का बिल्डअप देखने को मिल रहा है एक्सिस बैंक के अक्टूबर फ्यूचर वाले में। तो ये आपका डेटा कहाँ पे अवेलेबल होगा उसका इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको समझना है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो पहला पंद्रह मिनट में यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिल रहा है। मतलब पहला पाँच से दस मिनट में ही क्या हुआ आपका एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल 750 को ब्रेक करके एक्सिस बैंक ऊपर निकला है और यहाँ पे हमें मोमेंटम देखने को मिला। और उसी टाइम हमें क्या देखने को मिला, लॉन्ग बिल्डअप, यानी यहाँ पे बायर्स एंट्री करते हुए दिखे हैं। और यहाँ पे जो फ्रेश एडिशन हुआ है ओपन इंटरेस्ट का, वो दो लाख से ज़्यादा फ्रेश ओपन इंटरेस्ट का एडिशन यहाँ पे हमें देखने को मिला। तो ये सब हमें इंडिकेशंस दे रहा है कि इस स्टॉक्स में अपसाइड की तरफ मोमेंटम आने वाला है। और अपसाइड की तरफ अगर मोमेंटम आएगा तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कॉल ऑप्शंस बाय करना प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पे हमें सारा डिसीजंस लेने में ओपन इंटरेस्ट भी हेल्प कर दिया कि लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है। अब हम वापस से चार्ट पे चल के डिसाइड करते हैं कि कौन सा कॉल ऑप्शंस हमें यहाँ पे बाय करना है। तो वापस से यहाँ पे हम अक्टूबर फ्यूचर वाले चार्ट पे आ गए। यहाँ पे अगर आप देखें तो प्राइस किसको क्रॉस करके ऊपर निकला, 750 को क्रॉस करके ऊपर निकला है। तो हमारे लिए सबसे सुटेबल और सबसे सटीक स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन क्या होगा, 750। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 750 के स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट करेंगे और इसके कॉल ऑप्शंस को बाय करना प्रेफर करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो मोमेंटम देखने को मिला वो मोमेंटम अपसाइड की तरफ आता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे हमारा स्ट्राइक प्राइस का भी सिलेक्शन हो गया। और अगर आपको इसमें कुछ डाउट है या डिटेल से सीखना है तो इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बना रखा है, वो भी आप देख सकते हैं। हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन हो गया। अब हमें एंट्री कब लेना है, एंट्री भी हमारा वेल डिफाइन होना चाहिए, एक सटीक तरीके से होना चाहिए, वो समझने की जरूरत है। अब देखिए पहला कैंडल आपका लेवल को तो ब्रेक कर दिया लेकिन रेड बना दिया। अब इसके भरोसे तो हम बाई साइड की तरफ एंट्री नहीं लेंगे, हमें एक ग्रीन कैंडल चाहिए विथ स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम। अगला आपका देखिए ग्रीन कैंडल बना और वॉल्यूम भी काफी जबरदस्त है, मतलब हम इसके बेसिस पे बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। तीसरा कैंडल जैसे ही आपका ओपन हुआ है तो यहाँ पे हम 751 के करीब क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं अगर हम फ्यूचर्स की बात करें तो। लेकिन हमें ऑप्शंस में ट्रेड लेना है तो इस पर्टिकुलर पॉइंट यानी हमारा जो एग्जैक्ट एंट्री पॉइंट बनेगा वो बनेगा 925 के आसपास। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 925 के आसपास 750 के कॉल ऑप्शंस को बाई करना प्रेफर करेंगे। तो चलिए अब हम 750 के कॉल ऑप्शंस के चार्ट को ही ओपन कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम सीख रहे हैं ऑप्शंस बाइंग करने का आसान तरीका। तो यहाँ पे हम आ गए हैं एक्सिस बैंक के 27 अक्टूबर 750 के कॉल ऑप्शंस वाले। यहाँ पे भी हमने 5 मिनट का ही टाइम फ्रेम लिया है। तो हमें जो ट्रेड इनिशिएट करना है 925 के करीब ही ट्रेड इनिशिएट करना है, यानी इस लेवल, इस कैंडल के आसपास हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेना है। यानी हमें जो ट्रेड लेना है इस लेवल के आसपास, यानी लगभग आपका हो जाएगा 2250 के करीब या फिर 22 राउंड फिगर में आप रख सकते हैं। इस लेवल के आसपास हमने यहाँ पे क्या किया, एक्सिस बैंक के कॉल ऑप्शंस को बाई किया है। कौन सा कॉल ऑप्शंस है आपका, 750 के कॉल ऑप्शंस को हमने बाई किया है 22 के स्ट्राइक प्राइस पे। अब यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, एसएल हम इसके लोएस्ट पॉइंट को एसएल के रूप में रख सकते हैं या फिर एसएल आप जो फ्यूचर्स में लेवल है उसके बेसिस पे भी रख सकते हैं। अब हमें टारगेट प्राइस का डिसीजन कहाँ से लेना होगा, हमें फ्यूचर से ही काफ़ी हद तक क्लियर टारगेट प्राइस मिल पाएगा। तो यहाँ पे हम फ्यूचर्स पे आना चाहेंगे और इसको हम एग्जैक्ट सेम रखना चाहेंगे। तो फ्यूचर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम 750 के करीब एंट्री ले रहे हैं, तो यहाँ से लगभग 10 पॉइंट ऊपर 760 हमारा पहला टारगेट प्राइस हो जाएगा, फिर आपका 770। इस तरीके से आप टारगेट प्राइस अपना सेट कर सकते हैं। तो वापस से हम यहाँ पे आना चाहेंगे और उससे पहले देखना चाहेंगे कि 760 का लेवल ये टच किया, बिल्कुल टच किया, और उस टाइम टच किया 1030 के आसपास। तो यहाँ पे भी हम 1030 के आसपास देखेंगे कि प्राइस आपका कहाँ पे था। 1030 के आसपास प्राइस आपका 26.70 के करीब था, यानी यहाँ पे भी हम राउंड फिगर में 26 ही ले लेते हैं। यानी इसको क्लियर कर देते हैं, हमने यहाँ पे जो एंट्री लिया था वो 22 के करीब यहाँ पे हमने बाई साइड की तरफ एंट्री लिया था, और यहाँ पे जो हम प्रॉफिट बुक कर रहे हैं वो 26 के करीब यहाँ पे हम एग्जिट कर रहे हैं, प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें कितने पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा, यहाँ पे हमें जो प्रॉफिट मिला है वो 12 इंटू फोर कर देते हैं, यानी अप्रॉक्सीमेटली मुझे 5000 के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। और यहाँ पे लगभग 4 पॉइंट का प्रॉफिट का मतलब क्या है कि यहाँ पे हमें आसानी से 18% टू 20% का रिटर्न मिलता हुआ दिख गया। तो देख सकते हैं हमें इंट्राडे में इतना रिटर्न मिलता हुआ दिख रहा है, ये कोई कम रिटर्न नहीं होता। और यहाँ पे हमें ज़्यादा देर तक वेट भी करना नहीं पड़ा, सेम डे हमने एंट्री लिया और सेम डे हमें फर्स्ट हाफ में ही आसानी से प्रॉफिट मिलता हुआ दिख गया। हमें ऐसा प्रॉफिट क्यों मिला है? क्योंकि हमने मोमेंटम स्टॉक्स को सही टाइम पे आइडेंटिफाई किया है। सिर्फ मोमेंटम स्टॉक्स आइडेंटिफाई करने से मतलब नहीं है, हमें रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई किया और उसके बाद हमने एक और डेटा का हेल्प लिया, वो काफ़ी क्रूशियल डेटा है, वो है आपका ओ आई चेंज का डेटा, यानी ओ आई बिल्डअप कहाँ पे कितना हो रहा है, ये डेटा। ये डेटा आपको कहाँ पे मिलेगा? ये डेटा मिलेगा आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में। ये डेटा आपको आसानी से अवेलेबल हो जाएगा, उसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है, बस आपको धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन करना होगा और धन में आप फ्री में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं, उसके लिए कोई आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना नहीं पड़ेगा।
तो अगर आपको ये डेटा फ्री में इस्तेमाल करना है तो एक आसान सा रास्ता है कि धन में अपना फ्री में ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर लीजिए, फिर इस डेटा को आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस बाइंग को आसान बना सकते हैं। ऑप्शंस बाइंग से आप आसान तरीके से प्रॉफिट निकाल सकते हैं। बाकी ये डेटा आएगा कहाँ पे, आपको किसी भी स्टॉक्स के फ्यूचर के चार्ट को ओपन करना है। जब आप फ्यूचर के चार्ट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको market real time margin trade, 15 minute buildup, smart invest देखने को मिलेगा। तो आपको 15 मिनट बिल्डअप पे आना, इस पे आप आएंगे तो आपको ये डेटा अवेलेबल हो जाएगा जो कि लाइव मार्केट में आपको अपडेट होता हुआ दिखता है। तो इसके बेसिस पे आसानी से हम अपना ट्रेडिंग डिसीजंस इनिशिएट कर सकते हैं ऑप्शंस में। और एक और चीज़ आप काम कर सकते हैं, आप टारगेट प्राइस का सिलेक्शन यहाँ से भी कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आपका बीच में छोटा सा शॉर्ट बिल्डअप हुआ जिसका हमें चार्ट पे कोई इंपैक्ट देखने को नहीं मिला। उसके बाद देखिए लगभग आपका 10:15 से 10:30 के आसपास लॉन्ग अनवाइंडिंग हुआ, मतलब जो लोग लॉन्ग किए थे वो लोग यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके निकल रहे हैं। तो वही हमारा सही टाइम होता है प्रॉफिट बुक करने का, और हमने जो प्रॉफिट बुक किया था, मैं आपको चार्ट पे वापस ले जाना चाहूँगा। देख सकते हैं हमने जो प्रॉफिट बुक किया था इसी टाइम के आसपास, देख सकते हैं 10:30 के आसपास किया था। तो हम इसके जरिए भी, यानी इस डेटा के जरिए भी हम देख सकते हैं कि हमें प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पे करना था। 10:16 से लेकर 10:30 के बीच में अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते थे, जो कि एग्जैक्ट हमने सेम लेवल पे किया जहाँ पे हमने एग्जिट किया था लेवल्स को देख के। तो इसके बेसिस पे काफ़ी हद तक आपको ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में आसानी होगी। तो इस डेटा का आप इस्तेमाल करना जरूर सीखिए। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये कॉन्सेप्ट आसानी से समझ में आ गया होगा कि कैसे हम ऑप्शंस बाइंग में आसान तरीके से प्रॉफिट बना सकते हैं या फिर ऑप्शंस बाइंग को कैसे हम आसान तरीके से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।